क्या समझ रहे थे, क्या समझ रहे थे कि नितिन को पता नहीं चलेगा? नितिन को पता चल गया, होली है। और क्या सोचा था विश नहीं करूंगा, है? तुमने सोच कैसे लिया ये वाली बात? हैप्पी होली। हाँ, आप सभी को हाथ जोड़कर दंडवत प्रणाम कर कर मेरी और पूरी टीम परिवार की तरफ से हैप्पी होली, शुभकामनाएं। होली के दिन आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाए, जिससे गिले शिकवे हैं, थोड़ी परेशानी है, मनमुटाव है, उसे आप अपनी तरफ से ही फोन करके सॉरी बोल दो और बात खत्म करके एक नया स्टार्ट करो। बेहतर से बेहतरीन हो आपका समय, आने वाले वक्त में आप पर इतनी धन वर्षा हो कि आप कहो कि अरे बाबा रे, सारी खुशियां पैसे रिलेटेड तो मेरे पास ही आती जा रही है। चलिए, ऐसा है कि अब आर्टिकल पर आता हूं, क्योंकि अब मैंने ज्यादा बातें करना बंद कर दिया है, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि कहानी से हटकर बातें ही करता रहता है, बातूनी लड़के, आदमी, बुढ़े, चाचा, बुजुर्ग, पता नहीं क्या क्या कह देते हैं। तो अब ये बुढ़ा, अब ये मतलब चाचा आपको डायरेक्ट आर्टिकल पर लाएगा और डायरेक्ट कहानी पर लाएगा। आप दूसरे चैनल पर, जो हमारा दूसरा चैनल है जिस पर मैं कहानियां सुनाता हूं, अनुभव बताता हूं, उस पर भी आप नोटिस करेंगे कि अब मैं थोड़ा वो जो अपनी बातों में आकर थोड़ा बहुत देर देर तक की बात कर देता था, अब वो नहीं करता। अब तो डायरेक्ट ही बातें चलती हैं, डायरेक्ट ही कहानी आती है। आज का ये जो आर्टिकल है, इसे ये भी कहा जा सकता है कि होली के आसपास इस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, गांव पर और सामान पर। ये जो सामान है तीन है, पहला नारियल, दूसरा बताशे और तीसरा नींबू। देखिए, ये जो चीज़ें हैं आम इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं। नारियल हर कोई गर्मियों में खाता ही रहता है। नींबू का क्या है भैया, गर्मियाँ आई तो नींबू सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। लेकिन बताशे, शहर में बताशे बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है, मानते हो ना। और बताशे को प्योरिटी भी कहा जाता है। चीनी और बताशे में कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन जहाँ चढ़ाया जाता है वहाँ पर चीनी कभी नहीं चढ़ाई जाती, ठीक है, शुगर कभी नहीं चढ़ाई जाती, या तो गुड़ या बताशा। गुड़ से आप नज़र में आ सकते हो, लेकिन बताशे से नहीं। आप कोई चीज़ पढ़कर किसी को गुड़ खिलाएंगे तो उसका असर कम होता है, ऐसा यहाँ के लोग मानते हैं। लेकिन अगर बताशा पढ़कर खिला दिया जाए तो टोना टोटका ज़्यादा तेज़ काम करता है। मैंने कई बार बताया है, एक बार फिर से बताऊंगा कि होली वाले दिन और होली से एक दिन पहले, जैसे कि आज, आपको ज़्यादा सतर्क रहना है। हो सके और ज़रूरी ना हो तो चौराहों को रात में तो बिल्कुल मत पार करिएगा। नौ दस बजे के बाद आ, लोग बाग रखना शुरू कर देते हैं और ये काफ़ी तेज़ काम करता है। मजाक वाली बात नहीं है, इसे ध्यान से सुनिएगा। और जितने भी मम्मी पापा ये वीडियो देख रहे हैं वो अपने बच्चे को ना ये फॉरवर्ड ज़रूर करना। जो बच्चा उनके घर से थोड़ा दूर रहता है, हॉस्टल रहता है या पीजी में है या कहीं भी है, या आप खुद भी बच्चे अपने घर से दूर रहते हो, तो इस चीज़ को ना मजाक तो मानो लेकिन ट्राई मत करना। अच्छा नितिन, तुमने ये बताया था कि चौराहे पर कुछ इस तरह का रखा हो तो उससे बचकर निकलिए, साइड से निकलिए, उसके ऊपर से निकलने की जरूरत नहीं, हम इसे छूकर देखेंगे क्या होगा हमारे साथ। ये क्या होगा मत करिएगा, टोना टोटका पे ट्राई टेस्टिंग वगैरह कभी नहीं होनी चाहिए। मैं चलो आपको आपकी बात बड़ी करने के लिए बोल देता हूँ कि इससे कुछ नहीं होता। हंड्रेड में से 99% टोना टोटका कुछ नहीं होता, कोई असर नहीं करेगा। ठीक है, मैंने मान लिया। कितने परसेंट बोला मैंने? 99%। अगर एक परसेंट भी हो गया ना तो अभी आपकी जो लाइफस्टाइल है बिल्कुल चेंज हो जाएगी। फिर आप उतारे के लिए जगह ढूंढते फिरोगे कि कहाँ जाना है, कैसे जाना है। और ये सारी बातें आर्टिकल से पहले करनी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये जो आर्टिकल है इसमें ट्राई करने के लिए ही एक आदमी ने, जिसकी अच्छी खासी फैमिली, सब कुछ चलता, परिवार व्यापार ठीक चलता, और ये मूर्खता कर ली। किस वजह से? किसी ने कहा कि ऐसा करके दिखा। हाँ, ये आर्टिकल नज़र में आया था। और ये जो भाई साहब है ना, जो बिल्कुल नॉर्मल थे, वो तीन दिन के अंदर मतलब उनकी स्थिति ऐसी हो गई कि उन्हें फिर जो आ, मानसिक स्थिति जिनकी ठीक नहीं होती उन्हें ठीक करने के लिए जहां रखा जाता है, आप समझ गए मैं बोल रहा हूं जो, वहां रखा और कई वर्षों तक रखा। और जब ये घर आए तब इन्होंने ही बताया कि मैं जहां पर था, मतलब जहां इनका चिकित्सा वगैरह चल रहा था, वहां पर भी वो आदमी आकर खड़ा होता था और वो आदमी मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक मैं जिंदा हूं, ऐसा इनका कहना था। ये बात है बदरपुर की, ठीक है। बदरपुर में एक अच्छी खासी फैमिली रहती थी, कोई परेशानी नहीं, किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं। खाना पीना ये जो भाई साहब है इनका मतलब महीने में दो तीन बार हो ही जाता था, आप समझ रहे हो ना, खाना पीना। इनके साथ जो मतलब इनकी जो कंपनी है जो इन्हें साथ देते हैं इस बढ़िया से काम में इनके हिसाब से, ठीक है, उसमें वो जो भाई साहब थे ये मूर्खता वाले काम भी कर दिया करते थे। इनका ये कहना है कि वो जबरदस्ती की शर्त लगा दिया करता था कि भाई आज का मौसम ऐसा हो रहा है, चलो लगी दो दो समोसों की, और इस तरह की उनकी आदत थी। यहाँ तीन लोग थे ये जो खाना पीना कर रहे थे, इनमें से एक उठकर जो जा रहा था उसी के माध्यम से ये आर्टिकल थोड़ा सा लोगों की नजर में आया। इन दोनों की कुछ बात चल रही थी भूत प्रेत टोने टोटकों पर लेकर। तो उसने कहा कि ऐसा है कि बदरपुर में ही एक जगह है, इनका बताते हैं सी ब्लॉक है कोई जगह का नाम इन्होंने दिया नहीं, बस ये बोला कि ये सी ब्लॉक की घटना थी। वहां सुनने में आया है कि अक्सर चौराहे पर दो तीन जगह हैं जहां पर टोना टोटका देखा जाता है। तू मेरे साथ चल और वहां जो सामान होगा उससे कोई भी सामान खरीद के अपने घर ले जा।
मैं ऐसा कर दूंगा, अगर कर दिया तो ठीक है, अगले महीने खाना पीना सारा मेरी तरफ से होगा, देख ले, हाँ सही है। अब जब ये सारी बातें हो रही थी तो तीसरा आदमी जो उठकर यहाँ से जा रहा था उसने कहा क्या बेकार की बातें कर रहे हो, इन चीजों में ना बहस होती, ना शर्त होती, ना मजाक होता, और तू अपने घर जा, तू अपने घर जा, ये क्या बात हो रही है, नहीं नहीं तू हमारे साथ चल। उसने कहा मैं इस मूर्खता में तुम्हारे साथ नहीं हूं। और बस ये आदमी को इतना ही पता है कि मेरे सामने इन्होंने एक तरह की बहसबाजी हो गई थी कि मैं भूत प्रेत आत्मा नहीं मानता और मैं तो बहुत मानता हूं, ऐसा कुछ हुआ। अब ये दोनों वास्तव में यहां से देखिए मूर्खता देखिए, और मैच्योर्ड आदमी ये इस तरह की हरकतें कर रहा है। बालकों से गलती हो जाए तो एक बार को लगता भी है कि शायद बचपने में, लेकिन ये तो भैया जिसके दो बच्चे हैं, बड़े हैं, एक अठारह साल का, एक पंद्रह साल की बिटिया, ये उसकी सोच देखिए कि नहीं टोना टोटका कुछ नहीं होता, मैं उसके सामान को उठाकर खा लूंगा और ये और वो। ये भाई साहब गए, वहां पर पैसे चढ़े हुए थे, बताशा चढ़ा हुआ था, और इनकी किस्मत इतनी अच्छी कि चौराहे पर जिसने रखा था वो बिल्कुल ही ताज़ा ही टोटका था, कोई रखा गया और शायद वो रखने वाला अपने घर तक भी ना पहुंचा होगा। और इन दोनों ने वहां जाकर उसे देखा, साइड में खड़े होकर कहते हैं कि देख तेरी किस्मत कितनी अच्छी है, लोग तो बचकर निकल रहे हैं और ये वहां खड़े होकर उसे देख रहे हैं। वहां पर आने जाने वाले लोगों ने यह भी कहा कि अरे भैया क्या सिर पर लेकर जाएगा इसे, हट जाए यहाँ पे, कोई बला छोड़कर गया है उसे ऐसे घूर रहा है, तब भी समझे नहीं। और जब कोई गलत काम करने वाले होते हो ना, उससे पहले दो तीन बार जो टोक लगती है, कहीं ना कहीं इसमें भगवान का हाथ होता है कि जो तू कर रहा है ये गलत है, यहाँ रुक जा। लेकिन अगर समझ नहीं आए और इशारे आप ना देखो तो तो फिर ऐसा ही होगा जैसे इनके साथ हुआ। इन्होंने उस टोटके को आराम से बैठ के साइड करके इस तरह से देखा है कि क्या क्या है इसमें। अपने दोस्त से कहता है कि इसमें देख पैसे रखे हैं, एक ये ले लूं। और वो आदमी हाँ हाँ हाँ, वो आदमी दोबारा इसे मिला भी नहीं है, ठीक है। अब वो कहाँ गया, क्या हुआ उसके साथ, कुछ नहीं पता। उसमें जो रखे पैसे थे वो अपनी जेब में रख लिए, उसमें कुछ चीज़ें और थी, मतलब तिल वगैरह, ये तो मैं क्या ही बताऊं आपको। एक सामान और ऐसा था इसके अंदर जो कि इस्तेमाल करने वाला था। कह रहा ये भी रख लूं अपने पास? कहता हाँ रख ले। उसमें वो पान सुपारी होती है वो भी थी। कह रहा इसका क्या करूं, ये भी। कह रहा जो जो तेरे को सही लग रहा है वो वो अपने पास रख ले, और इसमें कोई खाने की चीज है क्या, देख ध्यान से। तो देखा उसमें बूंदी का लड्डू था। कह रहा इतनी देर से इस पे तो नजर ही नहीं गई। इसने वो खाया, लेकिन ये घर तक नहीं आया। ये जो आदमी है, जिस वक्त ये सब किया है ना भाई ने, उसके तीन दिन तक घर नहीं पहुंचे हैं ये। इनकी फैमिली, इनका पूरा दोस्तों का जो सर्कल था, और वो जो भाई साहब तीसरे वाले जो उठकर गए थे, वो तीन दिन तक इसे ढूंढते रहे।
इसकी हालत ऐसी थी जब ये मिला, पहले घर ले जाकर इसे नहलाना पड़ा। बहुत ही हालत खराब थी, पैंट में है पेशाब वगैरह सब कुछ। और वो जो खाए पिए का असर होता है ना, वो तो घंटे दो घंटे तीन घंटे में उतर जाता है, है ना। लेकिन उसके बाद जो असर हो रहा था वो जबरदस्त था, भयानक था। और ये बात करता था जब घर आ गया ना, एक दिन इसकी स्थिति घर वालों को समझ नहीं आई कि क्या हो गया इन्हें। बैठे बैठे किसी से बात करता रहता था। जैसे ही घर का कोई आता था, बच्चा आया, वाइफ आई या मम्मी पापा आए, कोई भी आता है, चुप हो जाता था। किसी भी बात का कोई जवाब नहीं देता था। इसमें इतना बड़ा चेंज घर वाले देखकर परेशान होने लग गए। कुछ हॉस्पिटल भी लेकर गए कि जी इनके व्यवहार में एकदम चेंज आ गया है। तो उन्होंने कहा कि इसमें देखिए शारीरिक समस्या तो इन्हें कोई है नहीं, मानसिक भी तो एक आ, हर कोई बोलता था कि जो साइकेट्रिस्ट हैं ये, इनसे एक बार आप मिलिए, वो इनसे बातें करेंगे, थोड़ा दो चार सेशन करवाइए। अब ये ना रईसों को तो समझ आता है, लेकिन मिडिल क्लास फैमिली या थोड़ा जो तबका मिडिल से भी नीचे है, उन्हें डॉक्टर समझ आते हैं, लेकिन ये साइकेट्रिस्ट क्या होता है, मैं तो ढंग से बोल भी नहीं पा रहा हूं, है ना। हमारे हस्बैंड साइको तो है नहीं, तो क्यों दिखाएं, नहीं दिखाया गया जी। और इसमें जो डॉक्टर होंगे ना, वो समझ भी नहीं पाते हैं कि ये चीज़ क्या है। कुछ कुछ डॉक्टर हैं जो कि मान लेते हैं, समझ लेते हैं कि हाँ इस तरह की भी कोई घटना हो सकती है, वरना तो डॉक्टर मानता ही नहीं कि भूत प्रेत आत्मा होते हैं या टोना टोटका कुछ होता है, मानते ही नहीं है। वो अलग बात है कि मेरे पास अनुभव उनके भी बहुत आए हुए हैं। वो साफ कहते हैं कि बस हमारे नाम के आगे से डॉक्टर हटा दीजिएगा। सोच कर देख रहे हो, जिस डॉक्टर को लगाने के लिए आपने जिंदगी भर पढ़ाई करी, इतना पैसा लगा दिया, अब अपना अनुभव बताते में आगे डॉक्टर हटा देना सर हमारा नाम बोलो तो। खैर भैया, आपके रिस्पेक्ट है, मान सम्मान है, जैसा आप बोलते हो वैसे ही मैं अनुभव सुनाता हूँ। होता क्या है कि जब इनको यहाँ पर कोई किसी तरह का आराम नहीं मिल रहा था, तो ये बाबाओं पर, फकीर पर, या ये कह सकते हैं मौलवी पर, उतारे के लिए भगत पर, हर जगह जाने लग गए। और कमाल की बात देखिए, पांच जगह गए हैं, पांचों ने बता दिया नया नया नाम। किसी ने कहा इस पर यह छोड़ा हुआ है, किसी ने कहा इसके लिए ये क्रिया करी है, किसी ने बताया इसके साथ प्रेत लगा हुआ है, जिन्न है। और इन्होंने बहुत कोशिश करी, लेकिन इनकी एक गलती भी थी। जैसे बता देते हैं, मतलब एग्जाम्पल के तौर पे कि आ, किसी भगत ने या किसी मौलवी ने कोई चीज़ बताई कि आपको ये सब करना है, ये बस सुनकर तो आ जाते थे और उनकी फीस दे आते थे, उसके आगे का काम ही नहीं करते थे। अरे जो उसने मंगाया लाओ, उतारा तो करवाओ ढंग से, या तुम अगर मंदिर भी जा रहे हो तो जिस तरह से बताया जा रहा है वो काम कुछ तो करो। तुम उन्हें ठीक भी करना चाह रहे हो, उन पर पैसे भी लगाए चले जा रहे हो, और कोई कम पैसे नहीं लगते हैं।
और आज की डेट में ये जो उतारे करते हैं और जो पैसे मांगते हैं ना, पहले तो हमने सुना था कि शायद रुपया दो रुपया ही होता है और बाकी जो चीजें आती हैं उसी में पैसे लगते हैं, अलग से कोई बताने की फीस नहीं होती है। इस आर्टिकल में तो ये भी मेंशन हुआ था कि दिल्ली की कोई जगह थी जहां पर ये आए थे, वो भाई साहब ने बात करने के सिर्फ इतने पैसे मांग लिए। मेरे ख्याल से जितने पैसे उन्होंने लिए ना, उतनी महीने की तनख्वाह होगी इस आदमी की, और इन्होंने दिए। एक साधारण से परिवार का आदमी इस तरह से पैसे, मतलब देखिए ये जब प्रेत वाली बात आ जाती है ना, पैसा पानी की तरह निकलना शुरू हो जाता है। घर से ऐसे खाली होने लग जाते हैं कि कुछ समझ नहीं आता। और ये कोई भी इसने भूत प्रेत वाली एक्टिविटी मतलब अजीब सा नहीं करा घर में, सिर्फ जब तक घर में रहा है ये बात करता रहा। कोई भी आता था चुप हो जाता था। इसके सामने खाना रख दो और आप सामने बैठ जाओ, नहीं खाएगा। जब आप चले जाओगे तब ये वहां पे खाता था। और ये जैसे जानवर खाते हैं उस तरह से खाता था, बिना हाथ लगाए रोटी को रोटी खाता था। जो कटोरी है उसे मुंह से ऐसे पकड़ के यूं पिएगा। तो क्या सोचोगे ये सब क्या हो रहा है? खाना इसके सामने रखा नहीं, डाला जाता था। फिर जब बहुत स्थिति बिगड़नी शुरू हो गई ना और इन्हें कुछ समझ नहीं आया, तो इन्हें भाई साहब को वो जो थोड़ा मानसिकता ठीक करने के लिए, जो मानसिक रोगी तो नहीं कहूंगा मैं उन्हें, उन्हें रखा जाता है असाइलम में, मतलब आप समझ रहे हैं, वहां रहे, काफी समय तक रहे। हो सकता है कि वहां के किसी आदमी ने इनके लिए कुछ पढ़ा है उतारे के लिए, तो ये नॉर्मल हुए थे वहां, और लोगों को लगा कि ये इस अस्पताल की वजह से अब नॉर्मल हो गए, इनको दवाइयां दी गई होंगी उससे नॉर्मल हो गए, क्योंकि वहां तो साइकेट्रिस्ट आते ही हैं और बातचीत होती ही रहती है। जब वहां से ये घर आए तो इनका ये अपने आप में बात करना बंद हो गया था। लेकिन हाँ, पहला खाना खाने की स्थिति, दूसरा शीशे को देखते के साथ ही बच्चों की तरह डर कर जमीन पर मतलब लेट के रोना लग, चिल्लाने लग जाएं, ऐसा हाल होता था। लास्ट में वो जो भाई साहब है ना, उन्होंने ही मदद करी थी, जो उठकर गए थे, ध्यान है, वो जो शर्त लगाता था आदमी उसका तो अता पता नहीं है आज तक, लेकिन वो जो तीसरा आदमी है जो मना कर रहा था कि ये सब मत करो, वो एक भगत जी के साथ इनको लेकर मेहंदीपुर बालाजी गया। और ये आर्टिकल में लिखा है कि ये आप मतलब मुझे बड़ा अजीब लगा, क्योंकि वहां पर जाने के बाद आपकी दो हाजिरी, तीन हाजिरी या दस हाजिरी पे काम हो जाता है, मैक्सिमम बता रहा हूं। ये भाई साहब चार महीने वहां पर कमरा लेकर रहा है आदमी अपनी फैमिली के साथ। और वो जो दूसरे भाई साहब हैं वो हर दो चार दिन में यहाँ बालाजी आते थे और इसके साथ जो मदद कर सकते हैं वो करते थे।
ये आदमी ठीक है, लेकिन इसे हमेशा के लिए दो काम बता दिए गए हैं। आर्टिकल में जैसा है कि अगर ये दो काम नहीं करता तो वापस जो इस पर छोड़ा गया है तुरंत आएगा। और जो इस तरह के टोटके करता है ना होली के आसपास या ये वाला जो चीज़ें आर्टिकल में लिखी थी इन्होंने, तो आर्टिकल में सभी कुछ लिख दिया कि उसने क्या-क्या देखा था वो सब। देखिए, मैं इसलिए यहाँ से सारी चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करता कि बहुत लोगों का ये भी मैसेज है कि नितिन जो बताया था वो बच्चा ट्राई ना करने लग जाए तो थोड़ा, तो आप निश्चिंत रहिए, उतना तो ध्यान मुझे भी है। वीडियो मेरी हर कोई देखता है, हर उम्र का इंसान देखता है। और बालक आप जो लोग देख रहे हो ना, बच्चे लोग जितने भी देख रहे हैं, देखिए भूत प्रेत कुछ नहीं होते, टोना टोटका कुछ नहीं होता, ये सिर्फ कहानियां हैं, ठीक है। आपको कैसी लगती है बताना जरूर। जितने बच्चे हैं ध्यान से सुन रहे हो ना, कोई भूत प्रेत नहीं होता, कोई टोना टोटका नहीं होता। लेकिन, और ये लेकिन के बाद वाली बात को ज्यादा ध्यान से सुन लेना, आपको चौराहों पर किसी का सामान रखा हुआ दिख जाए, किसी का सामान, क्योंकि कोई जा रहा हो, क्या पता रिक्शा से जा रहा हो, उसका सामान गिर गया हो, तो बच्चे लोग किसी और की चीज पहली बात तो नहीं उठाते, ठीक है। ये तो आपके मम्मी पापा ने आपको सिखाया है। दूसरा, उसमें जो आपकी फेवरेट मिठाई है ना, अगर आपको वो रखी हुई भी दिख रही है तो भी नहीं, क्योंकि देखिए ज़मीन पर रखा हुआ है, डर्टी है, क्या पता डॉग वगैरह ने उस पर मुंह लगा दिया हो, तो नहीं है। उस चीज़ को अवॉइड करके साइड से बच के निकलना है। आपको साइड से निकाल देनी है अपनी साइकिल, या जो पैदल हो तो साइड से। इन चीज़ों को नहीं छूना है, ये किसी और की है, ठीक है, आपके लिए नहीं है। आप समझ रहे हो ना बच्चे लोग, जो मम्मी पापा हैं, अपने बच्चों को ना डरा के समझाने की ज़रूरत कभी नहीं होनी चाहिए। आप थोड़ा सा अच्छे से समझाओ, बाबा सबके साथ है, आशीर्वाद है। और जब कुछ ऐसा दिख जाए ओम नमः शिवाय बोलकर साइड हो जाओ। और मेरी हाथ जोड़कर विनती उन सभी से, ये ट्राई करना वाला न करना बिल्कुल से। कहीं ये यूट्यूब पे वो जो पॉडकास्ट वगैरह चल रहा है उसे देखकर सोचो कि अरे कुछ नहीं, बस इसे पढ़ के तू चली जा, तू चली जा बोल दो, ए चली जा पली जा कुछ नहीं होता है। समझ आ रही है? ये यूट्यूब पे जो पॉडकास्ट शॉर्ट्स ये सब चल रहे हैं ना, जो पंद्रह सेकंड में भूत प्रेत उतार रहे हैं, पंद्रह जन्म लग जाएंगे इन्हें अगर इन पर कोई छोड़ दे, क्योंकि ये तो पंद्रह सेकंड में, मतलब ऐसे कमाल की बात है, किसी ने पच्चीस दिन तक पढ़कर कोई क्रिया चौराहे पर रखी है और तुम्हारा पैर लग जाए और तुम बस ये बोल दो तू चली जा, तू जिसकी है चली जा, वो चली जाएगी। कुछ भी चल रहा है, मतलब कोई कुछ भी बता रहा है। दूसरा ये कहता है कि हनुमान चालीसा नहीं पढ़नी चाहिए, घर में नेगेटिविटी आ जाती है। अरे तुझे कई बार बोला है अच्छी सी दीवार देख के सिर क्यों नहीं मार लेता। और मैं देखो बातों बातों में कहाँ चलता चला जा रहा हूँ। और आपसे ना मैं बहुत सारी बातें किया करूंगा। मैंने शुरुआत में तो कही थी कि मैं कम बातें किया करूंगा, लेकिन मेरे को होता नहीं है, मेरे से तो बातें करी, मैं, मैं तो करूंगा। कहाँ जाओगे, मैं तुम्हें पकड़ के बैठ जाऊंगा। आज के आर्टिकल में इतना ही। कैसा लगा बताना जरूर। Happy Holi one more time. So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन, मुलाकात करूंगा आपसे एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। धन्यवाद।